बड़ी खबर, अहम जानकारी, गोरखपुर सीट से योगी आदित्यनाथ, करहल सीट से Akhilesh Yadav आगे लगातार चल रहे हैं। कौशाम्बी की सिराथू सीट से केशव प्रसाद मौर्य पहली बार बढ़त बनाए हुए हैं और आगे चल रहे हैं। फाजिलनगर सीट की अगर बात की जाए तो स्वामी प्रसाद मौर्य लगभग 35,000 वोटों से पीछे हैं। लखनऊ की सरोजिनी नगर सीट से बीजेपी प्रत्याशी राजेश्वर सिंह आगे, कैंट सीट से ब्रजेश पाठक लगभग विजयी हो चुके हैं। तो ये तमाम अपडेट्स आपके सामने। रामपुर से Azam Khan जीत दर्ज कर चुके हैं और इनके बेटे अब्दुल्ला आजम भी जीत दर्ज करने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। रायबरेली सदर सीट की अगर बात की जाए तो अदिति सिंह जो कि Congress से बागी हुई, बीजेपी में शामिल हुई और अब वो भी जीत की तरफ आगे बढ़ रही हैं। आगरा उत्तर बीजेपी प्रत्याशी पुरुषोत्तम खंडवाल जीत की तरफ, पलिया से बीजेपी प्रत्याशी रोमी महनी जीत की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। राजा भैया की पार्टी जीत की तरफ आगे बढ़ रही है। गोरखपुर सीट से योगी आदित्यनाथ जीत के आंकड़े की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह कि जो जीत का मार्जिन है अब वो देखना होगा कि करहल सीट और गोरखपुर शहर सीट के बीच में कितना रहता है। फाजिलनगर सीट की अगर बात की जाए तो स्वामी प्रसाद मौर्य, उन्होंने तमाम तरह के हथकंडे अपनाए लेकिन अपनी ही सीट को बचा पाने में नाकामयाब रहे। पडरौना सीट से हमेशा से चुनाव लड़ते रहे लेकिन अब फाजिलनगर का रुख करने का फैसला लिया और ये फैसला भारी पड़ रहा है। चलिए 2 महीनों।